स्टॉक है EIH Limited यानी कि ईस्ट इंडिया होटल्स। आप देखिए इनके नंबर्स जो हैं बुधवार यानी कि चार तारीख को आने वाले हैं और शानदार नंबर्स की एक्सपेक्टेशंस हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं ये कंपनी जो है ऑलमोस्ट 1949 में इनकॉर्पोरेट हुई थी और उसके बाद आप देखिए लगातार कंपनी ने प्रोग्रेस किया है और खासकर आप देखिए यहाँ पर ओबरॉय, ट्राइडेंट जैसे प्रीमियम होटल्स जो हैं, जो ब्रांड्स हैं, उसको ये ऑपरेट करती है और मैनेज भी करती है। और साथ ही आप देखिए यहाँ पर इनका क्रूजेज में भी इनका ऑपरेशंस है। तो जाहिर सी बात है कि इसके लिए आगे बड़ा रीओपनिंग प्ले रहेगा, इसको फायदा मिलेगा। इंडियन होटल्स की भी हमने सालाना आधार पर रिकवरी देखी, पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी अगर आप देखें तो यहाँ पर जबरदस्त नंबर आने की उम्मीद हम लगाकर चल रहे हैं। इनफैक्ट रूम रेंट में आप देखिए औसतन 30 से 35 परसेंट की बढ़त हमें देखने को मिली थी, जिससे कि कंपनी को बड़ा फायदा हो सकता है क्योंकि इनकी कुल 33 होटल्स एंड रिजॉर्ट्स हैं जिसमें लगभग आप कैलकुलेट करेंगे तो 5000 रूम्स हैं। तो आप दीजिए अगर 30 से 35 परसेंट का एवरेज रूम रेट, औसत रूम रेट अगर बढ़ेंगे तो इनकी अर्निंग्स और रियलाइजेशंस में आपको काफी बड़ा फायदा देखने को मिलेगा। और आई थिंक इसी कॉन्फिडेंस के साथ एफआईएस भी इसमें खरीदारी करते हुए दिख रहे हैं। 2.83% से जो लास्ट ईयर मार्च 21 में थी, इस बारी मार्च 22 की होल्डिंग 3.75% हो गई है। तो क्लियर कट कॉन्फिडेंस दिख रहा है। अब आते हैं नंबर्स पर। आए आप देखिए सालाना आधार पर तो बेहतरीन रिकवरी की हम एक्सपेक्टेशंस लगा ही रहे हैं, but quarter on quarter numbers भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले सालाना आधार पर बात कर लेते हैं। 216 करोड़ था पिछले साल, इस बारी साढ़े चार सौ करोड़ रुपए की अर्निंग्स कंपनी पोस्ट कर सकती है। यही नहीं, एबिटडा के लेवल पर आप देखिए घाटा था 24 करोड़ का, 132 करोड़ रुपए के मुनाफे में यह तब्दील हो सकता है। प्रॉफिटेबिलिटी की बात है, 49 करोड़ के घाटे के मुकाबले 78 करोड़ का मुनाफा भी कंपनी दर्ज करती हुई दिख सकती है। और इस बारी नेगेटिव से पॉजिटिव मार्जिन होंगे और 29.3% के मार्जिन एक्सपेक्टेड है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी मार्जिन के लिहाज से 23% थी पिछले क्वार्टर में और इस बारी ऑलमोस्ट 6.3% बढ़कर 29.3% पर रहेगी। आय के फ्रंट पर भी 365 से साढ़े चार सौ का आंकड़ा और मुनाफे के लिहाज से भी केवल 38 से 40 करोड़ पिछले क्वार्टर में था, इस बारी यह आंकड़ा ऑलमोस्ट डबल होता हुआ दिखेगा 78 करोड़ पर।